आइए, आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel में Kelkar Hospital Akola. हमारा अस्तित्व है कि लोगों को मानसिक रूप से सक्षम, मजबूत और शक्तिशाली बनाना, जिससे उनकी उत्पादकता बढ़ेगी, आर्थिक संपन्नता होगी, उनके जीवन में खुशहाली आएगी, लोग शांतिपूर्ण तथा नशा मुक्त जीवन जिएंगे और हर परिवार में सुसंवाद होगा और एक नए विश्व का निर्माण होगा। उसी के लिए हम काम करते हैं। हमारा मिशन है कि हमारे देश में अनेक बहुत मनोरुग्ण है और हर मनोरुग्ण तक आप पहुंचते नहीं हो, अपन पहुंचते नहीं है। तो हमारा मिशन है कि हर घर में YouTube के द्वारा हम पहुंचे और उनको बीमारियों के बारे में पता चले, ताकि हम 10 साल में 10 लाख लोगों का मानसिक उपचार करें। यह हमारा मिशन है। इसी के तहत हम काम करते हैं। मिशन है कि हमारे हॉस्पिटल में बहुत दूर दूर से लोग आते हैं, झारखंड से आते हैं, बिहार से आते हैं, यूपी से आते हैं। बहुत सी बीमारियां ऐसी है कि लोगों को पता नहीं है और हमारा मिशन यह है कि हम लोगों तक पहुंचे। तो आपको मेरी विनती है कि हमारा ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हम लोगों तक पहुंच सके और लोगों को बीमारियों के बारे में पता चले। हमारे देश में बहुत से लोग ऐसे हैं कि उनको मानसिक रोग क्या है उनका पता ही नहीं है। तो मिशन के तहत हमारा ये उद्देश्य है कि हम 10 साल में कम से कम 10 लाख लोगों तक पहुंचे और उनको उनके जीवन में खुशहाली दे सके। तो देखिए, अपने पास में एक पेशेंट आया है। यह है, आपका गांव कौन सा है?
शास्ताबाद,
सस्ताबाद, तालुका वर्धा जिला से आए हैं।
हिंगणघाट।
और इनके पेशेंट को ये अपने आप से बड़बड़ करते रहते हैं, खुद से हंसते हैं, खुद से रोते हैं, कभी कभी मारने के लिए दौड़ते हैं और एक जगह पर ठहरते नहीं है, नींद नहीं आती है इनको। ऐसी तरह की उनकी बीमारियां थी और पिछले 2 साल से इनको तकलीफ है। देखिए उनको अभी ये तकलीफ उनके मुंह से सुनिए, क्या क्या तकलीफ थी आपको?
इनको तकलीफ थी, मन में बड़बड़ करना और एकांत में बैठ के वो हाथ की उंगली घुमाना और घर के सदस्यों को कोई मारपीट करना, घर के भांडे बर्तन फेंकना, अकेले जाके बैठना और मन के मन में ही रहना।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, मन के मन में ही रहना।
हाँ,
तो इनका इलाज नहीं कराया आपने?
कराया था सेवाग्राम में।
सेवाग्राम में इलाज कराया था, कितना आराम हुआ वहां पे?
वहाँ पे भर्ती नहीं किए थे, सिर्फ गोली दिए थे।
भर्ती नहीं किए थे। अच्छा, उम्र कितनी है इनकी?
24 साल,
24 साल की उम्र है। 24 साल की उम्र में इतना लड़का अगर घर में बैठे रहे तो कितनी दुख की बात है। कुछ करता नहीं है, दिल की दिल में बातें करता रहता है, हंसते रहता है, रोते रहता है, कभी कभी मारने दौड़ता है। ऐसा अगर कंडीशन रहा तो वो घर का हाल क्या होगा आपको पता है। इसी की वजह से हमारा YouTube का वीडियो देख के ही ये लोग आए हैं। अभी कितने दिन से आए हो यहाँ पे?
तीसरा दिन है आज का।
अभी 3 दिन हो गए। कितना फर्क है?
है 10% फ़र्क है।
10% फर्क हुआ है। 3 दिन का सिर्फ इलाज हुआ है उनका। और mental illness जो भी रहता है उसका इलाज होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है कि जो भी हम इलाज करते हैं, गोली दवा देते हैं, तो उसके लिए टाइम लगता है। तो कम से कम 20 या 22 दिन, 15 दिन के बाद में, 8 दिन के बाद में आपको फर्क दिखने लगता है। और ये अभी 8 दिन के बाद में आपको अगर दिखा है मैंने तो एकदम अच्छा हो जाएगा और ये उसके काम करेगा, स्कूल में जाएगा या जो भी उसके काम है वो काम करेगा और एकदम अच्छी ज़िंदगी जिएगा। तो मेरी आपसे विनती है कि ऐसे अगर पेशेंट कोई आपके बाजू बाजू में है तो उसको हमारे यहाँ पे लेके आओ, हम उनका इलाज करेंगे। नमस्कार।